StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, भारत सरकार और दिल्ली सरकार के द्वारा मिलकर एक बड़ा फैसला लिया गया है कि जो rohingya refugees हैं दिल्ली के अंदर, उनको यहाँ पर सेटल किया जाएगा। ये आप देख सकते हो, Rohingya refugees in Delhi to get roofs above their head. इसके साथ साथ उनको कई सारी सिक्योरिटी जो फैसिलिटीज़ हैं वो फ्लैट में दी जाएंगी। तो समझेंगे कि एग्जैक्टली मामला क्या है, यहाँ पर भारत सरकार ने इसका क्यों निर्णय लिया, काफ़ी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त से पूरा जो UPSC का Batch है, Prelims और मेंस की पूरी तैयारी कराई जाएगी, वो आपका स्टार्ट हो रहा है। हर रोज सुबह आठ बजे Live Classes होगा और ये सारी चीजें दोस्तों आप सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में ले सकते हैं by using the code Ankit live. और इसके अंदर आपको मैं बता दूं nine hundred plus hours of live teaching, यहाँ पर MCQ, daily current affairs, test series और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए, और आपको एक मेंटर भी दिया जाएगा। कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है, कभी भी आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा आपको एक ऑप्शनल की तैयारी का भी मौका मिल गया है, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी का ऑप्शनल हमारे चैनल पर लाइव हो चुका है। इसके लिए अगेन आपको यूज करना है कोड अंकित लाइव, ताकि आप इस ऑप्शनल की तैयारी में जुट जाएं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, बताया जा रहा है कि दिल्ली के अंदर जो refugees हैं, rohingyas refugees जो कि कैंप में रह रहे हैं, ध्यान रखिएगा हो सकता है कुछ rohingya refugees कैंप के बाहर हो तो उनका नहीं पता, लेकिन जो कैंप के अंदर हैं, जो सरकार के निगरानी में हैं, लगभग ग्यारह सौ rohingyas refugees, उनको सरकार फ्लैट देने वाली है। एक फ्लैट में यहां पर रखा जाएगा, उसके अंदर जो बेसिक फैसिलिटीज होती हैं वो रहेंगी, राउंड द क्लॉक सिक्योरिटी रहेगा। ये जो डिसीजन है मैं बताऊं तो हाई लेवल की मीटिंग हुई थी नेशनल कैपिटल में दिल्ली के अंदर, और इस मीटिंग के अंदर जो चीफ सेक्रेटरी ऑफ Delhi हैं, सीनियर ऑफिशियल्स हैं दिल्ली गवर्नमेंट के, और सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के ऑफिशियल्स हैं, दिल्ली पुलिस के ऑफिशियल्स हैं, उन सभी के द्वारा ये मीटिंग अटेंड किया गया था और ये डिसाइड किया गया कि rohingya refugees को फाइनली यहां पर सेटल किया जाएगा। क्वेश्चन ये है कि आखिरकार ये क्यों किया जा रहा है। देखो, इस मीटिंग के दौरान, ये मीटिंग हुआ था जुलाई के एंड में, और इस मीटिंग के दौरान दिल्ली गवर्नमेंट ने ये बताया, ये एम्फसाइज किया कि उनको हर महीने सात लाख रुपए का लगभग खर्चा आता है जो टेंट लगाए जाते हैं। मतलब ये जो ग्यारह सौ rohingya refugee, refugees हैं उनको, उनको रखने के लिए एक टेंट के अंदर करीब सात लाख रुपए हर महीने दिल्ली सरकार बर्डन उठाती है, खर्चा उठाती है। और ये प्रेजेंट में मैं बता दूं कि दिल्ली के अंदर जो मदनपुर खादर है, अगर आपने, आप दिल्ली में रहते हो, सरिता विहार आपने सुना होगा जो अपोलो हॉस्पिटल है, उसके आगे जाकर ही यहाँ पर एक मदनपुर खादर विलेज बोला जाता है, वहाँ पर एक कैंप लगाया गया है उसी के पास, और वहीं पर ये रह रहे हैं। पहले क्या हुआ था कि कैंप में एक इंसिडेंट हो गया था, फायर इंसिडेंट, और उसके बाद उनको मदनपुर खादर के पास शिफ्ट किया गया था।
लेकिन अब क्या होगा कि एनडीएमसी के द्वारा, न्यू Delhi म्युनिसिपल काउंसिल के द्वारा, जो कि बीजेपी के अंदर आता है, वो उनके द्वारा यहाँ पर एक फ्लैट में शिफ्ट किया जाएगा in Bakkarwala village in outer Delhi. मैं आपको दिखाता हूँ, ये दिल्ली का अगर आप मैप देखोगे, इधर यूपी है, नीचे पूरा इस साइड आपको हरियाणा मिलेगा। तो ये नोएडा के पास ही अगर आप देखोगे ना, यहाँ पर एक्चुअली है मदनपुर खादर, जो कि प्रेजेंट में वो इस समय रह रहे हैं। मतलब कि साउथ ईस्ट दिल्ली में आप लगभग कह सकते हो कि यहाँ पर जो rohingya refugees हैं उनको सेटल किया गया है। लेकिन अब उनको शिफ्ट करके बक्करवाला जो विलेज है वो आपको वेस्टर्न साइड, दिल्ली के आउटर साइड में, वेस्टर्न साइड में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जो नजफगढ़ और बहादुरगढ़ के बीच में आता है, यहीं पर उनको सेटल करने की बात कही जा रही है। बताया जा रहा है कि टोटल 250 फ्लैट जो कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं, उसके अंदर इन 1100 rohingya refugees को सेटल किया जाएगा। और सेटल करने का मतलब क्या है, सिर्फ फ्लैट देना नहीं, यहाँ पर दिल्ली पुलिस को इंस्ट्रक्ट किया गया है क्योंकि rohingya refugees हैं, हो सकता है उनके ऊपर किसी प्रकार का अटैक हो जाए, इसको देखते हुए यहाँ पर राउंड द क्लॉक सिक्योरिटी भी प्रोवाइड की जाएगी दिल्ली सरकार के द्वारा। जो दिल्ली गवर्नमेंट है उसके अंदर जो आता है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, उनके द्वारा इंश्योर किया गया है जो बेसिक फैसिलिटीज होनी चाहिए, फैन हो गया, तीन तीन थ्री टाइम्स का मील हो गया, लैंडलाइन फ़ोन हो गया, टेलीविज़न हो गया, इस तरह की सारी फैसिलिटीज़ कैंपस के अंदर मौजूद रहेगी। और दिल्ली सरकार जब ये पूरी फैसिलिटीज़ वहाँ पर लगा देगी तो उनको यहाँ पर ये जितने भी फ्लैट्स हैं वो हैंडओवर करना पड़ेगा एफ आर ओ को, that is foreign regional registration offices. और इन लोगों के द्वारा ये 1100 जो rohingya refugees हैं वो फ्लैट अलोकेट किया जाएगा। वैसे मैं बता दूं, ये जो फ्लैट की हम बात कर रहे हैं बक्करवाला विलेज में, वो बेसिकली कोविड के दौरान एनडीएमसी ने ये फ्लैट दिल्ली सरकार को दिया था ताकि जो आइसोलेशन होता है कोविड पेशेंट्स का उनको वहां पर वो रखा जाए। तो ये बेसिकली क्या है कि अभी rohingya refugees जाएंगे और उनके पास, हर एक के पास एक यूनिक आईडी है जो कि United Nations High Commissioner for Refugees के द्वारा दिया गया है। तो हर एक rohingya refugees का जो रिकॉर्ड है वो सरकार के पास मौजूद रहेगा। अब देखिए ये सारी चीज़ें ऑब्वियस सी बात है क्योंकि हम दिल्ली की बात कर रहे हैं और जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग अफेयर्स आता है उनका एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो यहाँ पर जो मिनिस्टर हैं Hardeep Singh Puri ji, ministry of housing के, उनके द्वारा इस डिसीजन को अप्रिशिएट किया गया है और कहा गया है कि जितनी भी सारी चीज़ें हैं, सुविधाएं हैं, वो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन उनके द्वारा ये भी बोला गया कि भारत हमेशा से जितने भी refugees हैं जिनको शरण लेना होता है देश के अंदर, उनको हमेशा से वेलकम किया है। ये आप देख सकते हो, India has always welcome those who have sought refugee in the country. Plus साथ में उन्होंने यहाँ पर उन लोगों के ऊपर भी टारगेट किया जो कि सीए का विरोध कर रहे थे। कई आपने देखा होगा जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है उसके तहत यहाँ पर जो लाया जा रहा था सरकार के द्वारा, तो कई सारे जो विरोधी हैं, अपोजिशन है, उनका कहना था कि सरकार इसके माध्यम से जो बाकी के जो मुस्लिम्स हैं जो आए हैं पड़ोसी देशों से, उनको सरकार वापस भेजना चाहती है। तो इसको देखते हुए हरदीप सिंह पुरी जी ने कहा कि नहीं, देखिए हम यहाँ पर भारत में जो refugees हैं जो आते हैं उनको हम शरण देते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि भारत जो है वो यूएन का जो कन्वेंशन है 1951 का refugee कन्वेंशन, उसको फॉलो करता है। वैसे मैं आपको बता दूं ये कन्वेंशन है क्या, रेफ्यूजी कन्वेंशन 1951। देखो यूनाइटेड नेशंस का मल्टीलैटरल ट्रीटी है जिसके अंदर डिफाइन किया गया है कि रेफ्यूजी क्या होता है। अगर मान लो कोई रेफ्यूजी है वो, वो कहाँ पर जाएगा, उसके राइट्स क्या होंगे। तो बेसिकली इस कन्वेंशन के अंदर यहाँ पर जो कोर प्रिंसिपल है वो है नॉन रिफॉलमेंट का। नॉन रिफॉलमेंट का मतलब ये होता है अगर कोई रेफ्यूजी किसी दूसरे देश में जाता है तो वो जो देश है वो फोर्सफुली उस पर्सन को वापस उसके देश नहीं भेज सकता जब तक वहां पर उसके, उसके लाइफ को थ्रेट हो, जब तक वहां पर प्रॉब्लम चल रही है तब तक फोर्स नहीं कर सकता। इसके आगे चलकर 1967 में एक और प्रोटोकॉल आया इससे रिलेटेड ताकि इसको और ज़्यादा ब्रॉडर किया जा सके। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जानने वाली है कि भारत अभी तक 1951 का जो रेफ्यूजी कन्वेंशन है और जो 1967 का प्रोटोकॉल ये आया था, दोनों का सिग्नेटरी नहीं, हमने दोनों को साइन नहीं किया है। इनफैक्ट यूएसए और वेनेजुएला उन्होंने भी 1951 का ये जो कन्वेंशन है उसको साइन नहीं किया था। कई कंट्रीज ने यहाँ पर साइन किया हुआ है लेकिन अभी तक उन्होंने अपने पार्लियामेंट से उसको पास नहीं कराया। तो जब तक पार्लियामेंट से पास नहीं कराएंगे तब तक उसका कोई अर्थ है नहीं। वैसे मैं बताऊं तो टोटल 140 कंट्रीज ने इसको साइन किया था। वैसे अगर हम रोहिंग्या refugees की बात करें तो देखिए लगभग 5 साल हो चुके हैं। 2017 में काफ़ी ज़्यादा उनको प्रताड़ना झेलनी पड़ी थी म्यांमार के अंदर। तो बांग्लादेश में सबसे ज़्यादा आपको rohingya refugees देखने को मिलेंगे। एक्चुअली म्यांमार का पूरा मैप आप देखोगे तो यहाँ पर जो स्टेट है जिसको रखाइन स्टेट कहा जाता है, यहीं पर से आप देखेंगे तो जो rohingya refugees हैं उनको हटाया गया, भगाया गया और इसके चलते यहाँ पर आप देखिए तो बांग्लादेश सबसे पहला जो देश है वो आता है और इसीलिए मैक्सिमम 75% जो rohingya refugees हैं वो आपका इस समय बांग्लादेश के अंदर है और इस समय लगभग 5 साल हो चुका है। वैसे रेफ्यूजीज का मतलब ये होता है according to UN, a person who flees their home country due to violence, conflict और persecution। तो यहाँ पर किसी प्रकार का प्रोसिक्यूशन करना, कोई कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, वायलेंस चल रहा है, उसकी वजह से जो पर्सन अपना देश छोड़कर दूसरे देश में जाते हैं उनको रेफ्यूजीज कहा जाता है। तो 2017 में यहाँ पर म्यांमार में कुछ ऐसा ही देखने को मिला जो कि एक एथनिक ग्रुप है, रोहिंग्या मुस्लिम्स हैं basically, and it continued to be among the largest displaced groups globally. और 2021 में आप देख सकते हो यहाँ पर rohingya refugees की जो संख्या है 1.2 मिलियन लगभग चली गई, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर मैंने आपको बताया बांग्लादेश में सबसे ज़्यादा है और भारत में भी इनकी संख्या काफ़ी आपको हद तक देखने को मिलेगा। खैर जो भी है, अब यहाँ पर भारत में शुरुआत हो चुका है कि यहाँ पर उनको सेटल करने की बात कही जा रही है, एक बड़ा कदम है। और सबसे ज़्यादा वैसे रेफ्यूजीज अगर आप देखोगे तो यहाँ पर उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। ये अगर आप देखिए लगातार 2012 के बाद से इस समय टोटल 25 मिलियन मतलब 2.5 करोड़ रेफ्यूजीज पूरे विश्व में आपको देखने को मिलेंगे। तो अब क्वेश्चन ये होगा कि बाकी के भी क्या rohingya refugees को अलग-अलग राज्यों में क्या भारत सरकार सेटल करेगी? दिल्ली में तो शुरुआत हो गई है इसकी, आपका क्या सोचना है इसको लेकर, क्या ऐसा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? जा-, जानने से, जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, अभी मैंने आपको रेफ्यूजीज की बात की, क्या बता सकते हो एज पर UNHCR सबसे ज़्यादा रेफ्यूजीज कौन से देश से आते हैं? ठीक है, सबसे ज़्यादा कौन से देश में वायलेंस की वजह से लोग जो हैं वो अपना देश छोड़कर दूसरे देश में जा रहे हैं, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज़ हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी आप काफ़ी आसानी से एट अफोर्डेबल रेट आप कर सकते हो, just at nineteen thousand. Use this code Ankit live ताकि हमारे ऐप और वेबसाइट पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।